Welcome learners, आज हम इस वीडियो में देखेंगे joint hindu family क्या होती है या hindu undivided family भी इसको कहते हैं, उसके features, merits and demerits या limitations. So let's start. Now meaning of joint hindu family. It refers to that business organization under which all members of joint hindu family carry under the control of Mukhiya or Karta of the family. Joint hindu family में क्या होता है, एक family business टाइप का होता है जो जनरेशन टू जनरेशन चला आ रहा होता है और उस business का जो हेड होता है वो या ओनर कहो, वो उस फैमिली का जो सबसे सीनियर सिटीज़न होते हैं, जो सबसे सीनियर इंडिविजुअल होता है उस फैमिली का, वही उस business का ओनर होता है और उसको मुखिया या कर्ता के नाम से जानते हैं, ठीक है, या उसको मुखिया या कर्ता के नाम से डिनोट किया जाता है। वही उस business का देखरेख करता है, मेन डिसीजंस भी वही लेते हैं और बाकी सब जो होते हैं वो उनके अंडर काम करते हैं, बाकी फैमिली के मेंबर्स। इसमें कोई आउटसाइडर नहीं रहता है, इसमें सारे के सारे उसी फैमिली के, सेम फैमिली के मेंबर्स होते हैं। नाउ पहले क्या होता था कि इसमें सिर्फ मे-, मेल मेंबर्स को ही ऐड किया जाता था, फीमेल्स की कोई एंट्री नहीं होती थी। लेकिन जैसे जैसे लॉ चेंज, लॉ में चेंजेस होते गए, अब फीमेल की भी एंट्रीज होने लगी हैं। इसमें अब फीमेल भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं सेम फैमिली की। Now features of joint hindu family, operation according to Hindu law. इसका जो ऑपरेशंस होते हैं या जो भी वर्किंग्स होती है वो हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग होती है, जो कि आर्टिकल 44 में मेंशन्ड है। ये हर कम्युनिटी के या हर रिलीजन के अलग-अलग लॉज हैं, उसमें से एक हिंदू लॉ भी है जिसके अकॉर्डिंग ये joint hindu family business या hindu undivided family business run करता है। मैनेजमेंट बाय कर्ता, जो भी कर्ता होता है यानी जो हेड है, जो ओनर है उस business का, जो उस फैमिली का सबसे, सबसे एल्डेस्ट सिटीज़न है, वो उसका मैनेजमेंट सारा देख रेख करता है और उसको कर्ता या मुखिया के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट, लिमिटेड लाइबिलिटी, लेकिन कर्ताज लाइबिलिटी इज अनलिमिटेड। जो करता है, जो ओनर है, उसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड है, लेकिन बाकी के जो मेंबर्स हैं या बाकी के जो मेंबर्स उस business में काम कर रहे हैं, बाकी के जो फैमिली मेंबर्स हैं, उनकी जो लाइबिलिटी होती है वो क्या हो जाती है, लिमिटेड हो जाती है। उनको एक एक्सटेंट तक ही पे करना होता है, उसके आगे जो भी लाइबिलिटी है वो कर्ता पे करेगा, वो उसकी जिम्मेदारी है। नाउ परमानेंट एग्जिस्टेंस, ये जनरेशन वाइज जनरेशन चलती रहती है, इसलिए इसकी एग्जिस्टेंस कभी ख़त्म नहीं होती है। आज ये जनरेशन, कल, कल नेक्स्ट जनरेशन, परसों नेक्स्ट जनरेशन, इस तरह से generation wise generation family business को बढ़ाते रहते हैं। नाउ मेंबरशिप बाय बर्थ, जैसे ही किसी का उस, अ, उस फैमिली में बर्थ होता है वैसे ही वो उस business का मेंबर बन जाता है, ठीक है। तो जैसे ही उसका बर्थ हुआ वो उस business का मेंबर बन गया, ये उनकी जो मेंबरशिप हुई वो उनको बर्थ से, बर्थ के साथ ही मिल गई।
No need of registration, family business होता है इसलिए ये इसमें भी sole proprietorship की तरह कोई रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं होती है। Now merits of joint hindu family. Easy to start, जैसे इसका देखा फॉर्मेशन करना बहुत ईजी होता है, क्यों? क्योंकि इसमें कोई रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं होती है, तो family business टाइप टाइप का होता है ये। जैसे हम देखते हैं कि जैसे कोई ज्वेलरी शॉप है जो फैमिली, एक फैमिली ओन की, फिर नेक्स्ट जनरेशन उसका ओन करेगा, फिर नेक्स्ट जनरेशन ओन करेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये स्टार्ट करना ईजी होता है क्योंकि इसमें लीगल फॉर्मेलिटीज़ ना के बराबर होती हैं और इनमें कोई रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, इस वजह से ये स्टार्ट करना बहुत ही आसान होता है। एक सेक्रेसी मेंटेन हो जाती है क्योंकि सारे फैमिली के ही लोग होते हैं, कोई बाहरी नहीं होता है, कोई आउटसाइडर नहीं होता है, या फिर पब्लिक में इनको अपने डॉक्यूमेंट्स नहीं ज़ाहिर करने होते हैं, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स या अपनी सारी अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स नहीं दिखानी होती है, तो इस वजह से एक सेक्रेसी मेंटेन रहती है उस बिज़नेस की। प्रॉम्प्ट एंड क्विक डिसीजंस, जो भी डिसीजंस होते हैं वो कौन मेक करता है इसमें? करता, यानी जो भी ओनर है, तो वो एक अकेला इंडिविजुअल को डिसीजन लेना होता है, इसलिए वो क्विक डिसीजन लेता है, किसी से इसमें उसको किसी से कंसल्ट नहीं करना पड़ता है, जो भी उसका डिसीजन होगा सारे मेंबर्स को फॉलो करना होगा। Next is minimum government regulations, इसमें गवर्नमेंट के बहुत कम रेगुलेशंस होते हैं, बस जो लॉ है उसी के अकॉर्डिंग उसको वर्क करना है, बाकी इसमें गवर्नमेंट का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होता है। Next is flexibility in operation, manage करने में या ऑपरेट करने में बिजनेस को फ्लेक्सिबिलिटी होती है क्योंकि एक ही फैमिली के लोग होते हैं तो उनमें कुछ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है, इस वजह से ऑपरेशन करने में आसानी हो जाती है और जो डिसीज़न होता है वो एक ही इंडिविजुअल ले रहा होता है, जो भी उस फैमिली का हेड है, जो भी करता है, तो वो डिसीज़न एक ही आदमी ले रहा होता है, इसलिए मैनेजमेंट जो होता है वो आसान हो जाता है या फ्लेक्सिबल हो जाता है, उसमें चेंजेस टाइम के अकॉर्डिंग फैमिली लाती है। जैसे अगर मान लो मार्केट में कुछ चेंजेस आया तो फैमिली भी अपने बिजनेस में चेंज करेगी, तो फ्लेक्सिबल हो जाता है उस उनका बिजनेस। Now Limitations, सबसे पहला लिमिटेड रिसोर्सेज, एक ही फैमिली के लोग हैं, कोई आउटसाइडर की एंट्री नहीं हो रही है, तो रिसोर्सेज क्या होंगे, ऑटोमेटिक लिमिटेड हो जाएंगे sole proprietorship की तरह। जैसे sole proprietorship में रिसोर्सेज जो थे वो लिमिटेड थे, वैसे ही इसमें भी रिसोर्सेज लिमिटेड हो जाते हैं। अनलिमिटेड लाइबिलिटी, जो करता होता है उसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, बाकी मेंबर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड नहीं, लिमिटेड होती है, लेकिन जो करता होता है उसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। थर्ड इज डोमिनेंस ऑफ कर्ता, कई बार ऐसा होता है कि कर्ता अपनी मर्जी का करता है जो कि बाकी मेंबर्स को एक्सेप्टेबल नहीं होता है, तो इस वजह से उनमें कभी-कभी म्यूचुअल कॉन्फ्लिक्ट भी आ जाती है।
नो एंट्री ऑफ आउटसाइडर, कोई बाहरी आदमी नहीं आ सकता है, मेंबरशिप उसी को मिलेगी जो कि उस फैमिली से बिलोंग करता है, जिसका बर्थ उस फैमिली में हुआ है, उसी को मेंबरशिप मिल सकती है, किसी बाहरी आदमी को नहीं। लिमिटेड ग्रोथ एंड एक्सपेंशन, क्योंकि इसमें कोई आउटसाइडर नहीं आ रहा है, कोई ऐसी डिग्री की इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कोई ऐसा स्किल होना ज़रूरी नहीं है, बस एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र होते जाएगा ओनरशिप, तो इस वजह से उनमें स्किल की कमी होने लगती है। ज़रूरी नहीं कि हर कोई बिजनेस करने में अच्छा ही हो, उस फैमिली के हर मेंबर्स अच्छे ही हो, सबको प्रॉपर नॉलेज हो, सबको अच्छे से मैनेज करना आता हो। तो इस वजह से क्या होता है कि कभी-कभी उस बिज़नेस का जो ग्रोथ और जो एक्सपेंशन होता है वो और फॉर्म्स के मुकाबले उसमें लिमिटेड हो जाता है, कमने लगता है, एक नैरोनेस आ जाता है। So this is all for today. If you like my video, please like, share and subscribe to my channel. And also if you want to see the video of partnership and sole proprietorship, link will be provided in the description box. Thank you.